हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Weight Loss Journey की ऐसी रूटीन शेयर करने वाली हूँ जिससे मैंने अपना पेट भी कम किया दो बच्चों के बाद और अपना वेट भी स्टिल मेंटेन किया हुआ है और मैंने 20 के जी जस्ट टू मंथ में लूज़ किया था। स्टार्ट करते हैं मॉर्निंग रूटीन से। सुबह उठने के बाद एम्प्टी स्टमक मैं हमेशा लेती थी लूक वार्म वाटर, नीम गर्म पानी का एक ग्लास। इसका पीने का ये फ़ायदा होता है कि आपका जो गट है वो भी क्लीन हो जाता है, आपको कॉन्स्टिपेशन का इशू नहीं होता और वेट भी आपका इजीली रिड्यूस होता रहता है। और इसके साथ जो मैंने ज़्यादातर यूज़ किया ये ब्लैक क्यूमिन सीड्स हैं, ये तकरीबन वन टू टू पिंच हैं। ये खा लिया चुबा के थोड़ा सा और इसके साथ ये एक गिलास नीम गर्म पानी सिप कर कर के पिया। तो आज का जो डाइट प्लान मैं अपनी Weight Loss Journey का आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, इसमें आपको भूखा नहीं रहना पड़ता कि आप को बहुत ज़्यादा भूख लगे, पेट भी फुल रहता है और आपका वेट भी इजीली रिड्यूस होता है। और वेट के साथ साथ मैंने अपना बेली भी इजीली रिड्यूस किया है इस रूटीन से जिसमें सब कुछ था। तो आप लोगों ने वीडियो एंड तक देखनी है, फुल वॉच कीजिएगा और जो मेरे चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया चैनल भी सब्सक्राइब कर लें। अच्छा, इसके अलावा मेरी सेकंड ऑप्शन होती थी कि वन ग्लास लूक वार्म वाटर और उसमें हाफ़ लेमन स्क्वीज़ करके आ, मैं डेली सुबह मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक ये पी लेती थी। इसके बाद मैंने रूटीन बनाई हुई थी, डेली मैंने 15 टू 20 मिनट एक्सरसाइज ज़रूर करनी होती थी। पहले थोड़ा सा अपने आप को वार्म अप करती थी और उसके बाद ये जो मैं आपको एक्सरसाइज बता रही हूँ ना, इससे मुझे बेली फैट रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिली है, ख़ासतौर पे जो लोअर बेली होता है ना ये। तो ये मैंने सेट किए हैं तकरीबन थर्टी थर्टी के थ्री टाइम करती थी, हंड्रेड टाइम कर लेती थी। और ये वाले जो क्रंचीज़ हैं ये भी मैंने बहुत ज़्यादा किए हैं और डेली किया है, ये नहीं कि हफ्ते में एक दो दिन आ, किया और बीच में कुछ दिन जो है वो स्किप कर दिए। इससे भी मुझे बेली फैट रिड्यूस करने में और लोअर बेली फैट रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिली है। और ये एक्सरसाइज इससे भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, ख़ासतौर पे थाइस के लिए और लोअर बेली को रिड्यूस करने के लिए। इसके बाद ये एक और बहुत इफ़ेक्टिव एक्सरसाइज है जिससे मैंने बेली फैट, थाई फैट और कमर की जो साइड्स हैं ये बहुत जल्दी रिड्यूस की हैं। और आप भी इन एक्सरसाइजेज़ को इजीली घर पे फॉलो करके अपना वेट रिड्यूस कर सकते हैं, बहुत मुश्किल नहीं है, इजी आपने ख़ुद बनाना होता है, हर काम स्टार्ट में आपको मुश्किल लगता है। अच्छा, ये जो सारी एक्सरसाइजेज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ना, इससे बेली फैट भी कम हुआ और मेरी जो कमर है वो फोर्टी इंच से ट्वेंटी फोर हो गई। जितना भी बॉडी पे फ़ैट था वो रिड्यूस हुआ है और बहुत अच्छी शेप आ गई। इसके बाद मैं आप लोगों के साथ अपना ब्रेकफास्ट शेयर करने वाली हूँ। ये ऐसा ब्रेकफास्ट या पूरे दिन का जो मेरा मील प्लान ऐसा है जिसमें मेरा पेट भी फुल रहा और मुझे ज़्यादा भूख भी फील नहीं हुई और मेरा वेट भी रिड्यूस होता रहा। अगर आपको भी लगता है कि आपसे डाइट नहीं होगी, आपको भूख बहुत ज़्यादा लगती है, तो आप सेम रूटीन फॉलो करके अपना वेट कम कर सकते हैं। और मैंने लिए हैं ओट्स। ओट्स में ये होता है कि फ़ाइबर होता है, आपका पेट काफ़ी देर तक फुल रखता है और आपको भूख नहीं लगने देता और आपकी बॉडी का जो भी फ़ैट होता है उसको भी लूज़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प देता है।
थ्री टेबल स्पून मैं ओट्स लूँगी और इसको जस्ट पानी में मैंने पकाना है और इसके बाद ये बन के तैयार हो जाएगा। ओट्स आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दलिया नहीं, हमने ओट्स ही इस्तेमाल करने हैं। अभी इसमें थोड़ा सा वाटर शामिल करूँगी। पानी शामिल करने के बाद इसको जस्ट वन टू टू मिनट पकाऊंगी और उसके बाद इसमें मिल्क शामिल किया जाएगा। पहले आपने मिल्क में नहीं पकाना, आसानी से पक जाता है अगर आप पानी में इसको पकाते हैं। उसके बाद हाफ़ ग्लास मैंने इसमें मिल्क शामिल किया।
उसके बाद दो
से तीन मिनट तक मैंने इसको पकाया है। उसके बाद मैंने निकाल लिया। अभी इसको ठंडा कर लूँगी और ठंडा करने के बाद मैं इसमें फ्रूट्स ऐड करूँगी। अगर आप फ्रूट अफोर्ड नहीं कर सकते, अगर सेम डाइट प्लान को फॉलो करते हैं तो आप विदाउट फ्रूट भी जस्ट ओट्स खा सकते हैं। तो फ्रूट्स में मैंने लिया हाफ़ एप्पल और इसको मैं कट कर लूँगी।
जब ओट्स ठंडे हो गए उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है ब्लूबेरी और हाफ़ एप्पल और इसके अलावा जो रेज़न्स हैं ब्लैक और ग्रीन कलर की वो मैं इसमें शामिल कर दूँगी। अगर आप इसमें डेट्स इस्तेमाल करना चाहें वो भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मैंने जो ओट्स बनाए हैं इसमें शुगर यूज़ नहीं की, ठीक है, ना ही गुड़ डाला है, ना ही शुगर और ना ही हनी। और इसमें थोड़े से पम्पकिन सीड्स ये ऐड कर दूँगी और थोड़ी सी स्वीटनेस के लिए मैं इसमें हाफ़ बनाना कट करके डाल दूँगी। अगर जस्ट आप हाफ़ बनाना ऐड करना चाहें तो सिर्फ आप हाफ़ बनाना भी ऐड कर सकते हैं और जो भी आपके पास सीड्स अवेलेबल हों वो भी आप ऐड कर सकते हैं। ये one bowl just three tablespoon मैंने ओट्स से बनाया है और ये खाने में भी बहुत मज़ेदार था। इसमें फ़ाइबर भी है जो कि आपको वेट लूज़ करने में भी हेल्प देता है और आपका पेट भी काफ़ी देर तक फुल रहता है। और मेरी ब्रेकफास्ट की जो सेकंड ऑप्शन होती थी ज़्यादातर वो था ऑमलेट। ऑमलेट में जितनी भी सब्जियां हैं वो सारी मैं ऐड करके ऑमलेट बना लेती थी। अभी मैं जो आप लोगों के साथ शो कर रही हूँ ये दो अंडों का मैंने ऑमलेट बनाया और ये मैंने चार बनाए हैं, लेकिन मैं ये दो इस्तेमाल करती थी। और जो ब्रेड मैंने ली है वो ली है ब्राउन ब्रेड। ब्राउन ब्रेड में फ़ाइबर होता है, इससे आपका पेट फुल रहता है। अगर आप वाइट ब्रेड इस्तेमाल करते हैं उसमें आपको भूख जल्दी लग जाती है। तो फाइबर का इस्तेमाल करेंगे अपने खानों में, प्रोटीन का इस्तेमाल करेंगे, इससे आपको वेट लूज़ करने में भी हेल्प मिलती है। तो ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं होता कि आप कोई डाइटिंग कर रहे हैं।
तो अभी मैं आप लोगों के साथ लंच शेयर करती हूँ। लंच मैं तकरीबन दो तीन बजे करती थी और इसके लिए मैंने लिया है वन कप बॉयल चने, ये तकरीबन टू फोर्टी ग्राम है और इसमें जितनी भी वेजिटेबल मेरे पास होती थी वो मैं कट करके डाल देती थी। तो सबसे पहली वेजिटेबल में जो हर किसी के घर में मौजूद होता है वो है कुकम्बर, खीरा। ये तकरीबन हाफ़ मैंने लिया और हाफ़ कट करके डाल दिया।
इसके बाद मैं हाफ़ टमाटर कट करके डाल दूंगी और थोड़ा सा प्याज लूँगी, वो भी कट करके डाल दूंगी। अगर आप बनाना चाहें, आपके पास जो भी वेजिटेबल हों आप वो सब इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके अलावा सलाद के पत्ते जो लेटस है वो भी कट करके मैं इसमें ऐड कर दूंगी। और अगर आपके पास फ्रूट कोई पड़ा हुआ है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़े से अनार इसमें ऐड किए हैं और चाट मसाला इसमें ऐड कर दिया है और थोड़ा सा जो पिंक सॉल्ट है वो ऐड किया है। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लिया है और ये तकरीबन तीन दिन का मेरा जो है लंच बन गया था। और कितनी क्वांटिटी में मैं इस्तेमाल करती थी वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये वन बाउल है जिसमें ज़्यादा सैलड है और जो चिक पीस हैं वो कम है। ठीक है, ये देखें एक बाउल तो मैंने निकाल लिया और बाकी दो जो हैं वो दो दिन के लिए बन गए थे। तो लंच करने के बाद शाम में मैं बाहर जाती थी तकरीबन लंच के एक घंटे बाद और डेली वॉक करती थी, थोड़ा सा टाइम निकाल लेती थी। I know बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, लेकिन अपना ख्याल रखने के लिए आपको ख़ुद ही मेहनत करनी पड़ेगी, ख़ुद ही अपने लिए टाइम निकालना पड़ेगा। काफ़ी ज़्यादा ख़वातीन इसी वजह से अपना वेट लूज़ नहीं कर पाती हैं बच्चों के बाद, क्योंकि उनके पास टाइम ही नहीं होता कि वो घर को देखें या बाहर जाके वॉक करें। लेकिन मैंने अपना टारगेट फ़िक्स किया हुआ था कि जितना जल्दी हो सके मैंने अपने पुराने वेट पे आना है और मैंने अपना वेट लूज़ करना है। वेट तो लूज़ हो जाता है लेकिन जो बेली है ना ये नहीं जाता। उसके लिए मैंने बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत की है। डेली मैंने एक्सरसाइजेज़ की हैं और वॉक जो है वो एक से दो घंटा मैं करती थी, जिसमें मेरी रनिंग भी थी और स्लो वॉक भी थी और जॉगिंग भी मैं करती थी। इससे जो है ना वो आपकी पूरी बॉडी एक तो वेट लूज़ करती है, बॉडी पे कहीं भी फ़ैट है वो लूज़ होता है। इसके अलावा आपका जो बेली है ना उसको रिड्यूस करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है अगर आप डेली वॉक करते हैं। वॉक आपकी मर्ज़ी है कि आप स्लो कर लें, तेज़ कर लें, लेकिन चलें फिरें। घर में अगर हम काम भी करते हैं ना तो वो एक्टिविटी होती है, उससे हमारा वेट लूज़ नहीं होता। वेट लूज़ भी हो जाए तो साइड पे जो फ़ैट है, हिप्स पे है, थाई पे है और जो बेली निकला हुआ है ना, इसको लूज़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा मैंने मेहनत की है, उसके बाद ही मुझे अमेजिंग रिज़ल्ट मिले हैं जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं बिल्कुल स्टार्ट में। लेकिन कुछ पाने के लिए ना आपको मेहनत करनी पड़ती है, रिज़ल्ट तभी शो होते हैं। आप में से अक्सर ख़वातीन जो हैं वो बस कुछ देर एक्सरसाइज कर ली, वॉक कर ली और उसके बाद छोड़ देती हैं कि नहीं होगा, पेट कम नहीं हो सकता। हो सकता है, लेकिन आपको लगातार मेहनत करनी पड़ती है। मैंने डेली एक्सरसाइज की है दो महीने और डेली मैंने रनिंग की है, वॉक की है, तो ही जो मेरा वेट लूज़ होने के बाद दोबारा गेन भी नहीं हुआ क्योंकि मैंने मेंटेन किया हुआ है। तो हर चीज़ आप खा सकते हैं और पोर्शन कंट्रोल करके खाएं और हेल्दी चीज़ें खाएं तो कभी भी आपका वेट दोबारा से गेन नहीं होता। तो जब भी आपने अपना वेट लूज़ करना है और हमेशा के लिए करना है, उसमें आपको एक्सरसाइज, वर्कआउट, वॉक और डाइटिंग ये सब कुछ करना पड़ेगा। सारी चीज़ों को लेके चलेंगे तो ही आपको रिज़ल्ट मिलेंगे। कुछ दिनों के लिए अगर आपने वेट लूज़ करना है तो उसमें आप हार्श डाइटिंग कर सकते हैं, कोई मसला नहीं, आपका वेट लूज़ हो जाता है। लेकिन अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए अपना वेट लूज़ करना है, यानी हमेशा के लिए वेट लूज़ करना है, तो दो महीने आप सख्त मेहनत कर लें और उसके बाद जो आपको रिज़ल्ट मिलेंगे ना, तो उसके बाद दोबारा आपका वेट गेन होगा ही नहीं, क्योंकि आपके स्टमक को भी कम खाने की आदत हो जाती है, हेल्दी खाने की आदत हो जाती है, जिसके बाद फिर वेट आपका कभी भी नहीं बढ़ता। मेरा वेट दोबारा गेन इस वजह से नहीं हुआ क्योंकि मैं पोर्शन कंट्रोल रखती हूँ। ये की पॉइंट है, पोर्शन कंट्रोल रखें, कभी भी आपका वेट दोबारा गेन नहीं होगा। अगर आपने अपना वेट लूज़ करना है और आप चाहते हैं कि आपको कॉन्स्टिपेशन ना हो और आपका बेली भी कम हो, तो फाइबर का इस्तेमाल किया जाता है। फाइबर है इसबगोल पे और आप ये वन टेबल स्पून इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैं जो है वो हफ्ते में एक दो दिन इसका इस्तेमाल करती थी, डेली नहीं किया मैंने, एक दो दिन किया है ताकि कॉन्स्टिपेशन का इशू ना हो। एक कप मैंने लिया रूम टेम्परेचर पे पानी और उसमें
वन टेबल स्पून इसबगोल ऐड कर दूँगी। ये देखने में इस तरह का होता है और मार्केट में इजीली मिल जाता है। जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन का इशू हो जाता है तो वो डेली इसका कंज्यूम कर सकते हैं और इसमें फ़ाइबर है, आपका पेट भी काफ़ी देर तक फुल रखता है, तो भूख भी फील नहीं होती। और जिन लोगों को भूख बहुत ज़्यादा फील होती है तो वो भी डेली इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में एक दो दफ़ा आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वन टेबल स्पून लिया, इसको मैंने पानी में भिगो दिया है। अभी इसको जस्ट फाइव मिनट के लिए रखूँगी, ये फूल जाएगा और बिल्कुल जेल फॉर्म में बन जाता है, तो ये आप पी सकते हैं। सुबह एम्प्टी स्टमक भी पी सकते हैं जिनको भूख बहुत ज़्यादा लगती है, और आप इसको लंच के बाद भी पी सकते हैं और डिनर से पहले भी आप इसको पी सकते हैं। तो मैंने भी इसका इस्तेमाल अपनी डाइट में किया है, तो आप लोग भी फॉलो कर सकते हैं जो हाउस वाइफ हैं और बच्चों के बाद अपना वेट लूज़ करना चाहते हैं और चाहती हैं कि हमें हमने बच्चों को फीड भी करवाना है और हमें भूख भी बहुत ज़्यादा लगती है, तो आप सेम डाइट प्लान फॉलो करके इजीली अपना वेट लूज़ कर सकते हैं। और हाँ, सिर्फ वेट लूज़ करने के लिए डाइट प्लान फॉलो नहीं करनी, आपको वॉक भी करनी पड़ेगी, एक्सरसाइज और वर्कआउट, ये सारा आपको करना पड़ेगा, तो ही आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिल जाएंगे। तो जब मैंने अपनी Weight Loss Journey स्टार्ट की थी, मेरा बेटा दो महीने का था और मैं उसको फीड भी करवाती थी, भूख बहुत ज़्यादा लगती थी, कंट्रोल नहीं होती थी। तो उस दौरान जो है वो मैं कोई भी फ्रूट का इस्तेमाल कर लेती थी। अनहेल्दी स्नैकिंग मैंने बिल्कुल भी नहीं की है, हेल्दी स्नैकिंग की है और हर चीज़ को जो है वो बैलेंस करके खाया। अभी बात कर लेते हैं अनहेल्दी फूड की, जो हम फास्ट फूड खा खा के और जंक फूड खा खा के इतना वेट गेन कर लेते हैं, अब इसको कैसे छोड़ा जाए। जब आपने अपनी डाइट स्टार्ट करनी है ना, तो अपने माइंड में हमेशा बिठा लें कि ये चीज़ें अनहेल्दी हैं, ये आपने नहीं खानी, ठीक है। तो इन चीज़ों से आप दूर रहेंगे तो फिर आप इनको छोड़ सकेंगे। अगर आपके घर में डेली पिज़्ज़ा बर्गर ये आ रहा है या आप डेली इन शॉप पे विज़िट कर रहे हैं, तो फिर आप इसको नहीं छोड़ सकेंगे। तो इन चीज़ों से आपने दूर रहना है। मैंने भी पूरे दो महीने अपने आप को रोके रखा और मैंने ये नहीं खाया। और उसके बाद जो है जब मैंने अपना टारगेट अचीव कर लिया तो कभी-कभी महीने में एक दफ़ा मैं खा लेती थी, वो भी उस टाइम का जो मील है वो स्किप करके। अगर मैंने दिन के टाइम खाया तो दिन में मैंने लंच नहीं किया या जो ब्रेकफास्ट है वो भी नहीं करती थी। अगर डिनर में खा रही हूँ, डिनर की जगह ये ले रही हूँ, तो फिर मैं डिनर ही नहीं करती थी और लंच भी नहीं करती थी। इस वजह से जो है वो मेरा वेट मेंटेन रहा है। अब ये नहीं कि दो महीने आपने वेट जो है वो लूज़ कर लिया, उसके बाद रज के आप खाना शुरू हो जाओ और अनहेल्दी फूड खाओ या घर का भी खाना खाओ लेकिन बहुत ज़्यादा खाना स्टार्ट हो जाओ, तो ये भूल जाएं कि फिर आपका वेट जो है वो मेंटेन रहेगा। वेट कभी भी मेंटेन नहीं रहता जब तक आप अपने मुंह पे ताला नहीं लगा लेते, खाने की कोई लिमिट नहीं रखते, पोर्शन कंट्रोल नहीं रखते, तो फिर आपका वेट जो है वो दोबारा गेन होना स्टार्ट हो जाता है। मैंने एक्चुअली अपने आप को इतना कम खाने की आदत डाली हुई थी, थोड़ा थोड़ा करके खाती थी, खाती सब कुछ थी लेकिन थोड़ा थोड़ा करके खाती थी, जिसकी वजह से मेरा जो स्टमक है ना वो श्रिंक हो गया था। अब मुझसे ज़्यादा नहीं खाया जाता, बेशक मैं पूरा दिन भूखी भी रह लूँ ना, फिर भी मुझसे थोड़ा सा ही खाया जाता है। अगर हम डाइट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, अगर आपके घर में बिरयानी बन गई है वो तो हम छोड़ नहीं सकते, वो तो हमने ज़रूर खानी है। तो मैं भी जब भी बिरयानी बनाती थी, ये नहीं कि मैंने नहीं खाई, कि मैं ये बोलूँ कि मैंने नहीं खाई बिरयानी, मैंने खाई है। हफ्ते में एक दफ़ा बन जाए, दस दिन में एक दफ़ा बन जाए, तो बिरयानी मैंने ज़रूर खाई है, लिमिट रख के खाई है। और ज़्यादातर जो फुल मील जो होता था, रोटी या चावल का इस्तेमाल,
मैं शाम के टाइम ही करती थी। शाम को छः बजे जो है वो मेरा डिनर फिनिश हो जाता, छः सात बजे या ज़्यादा से ज़्यादा आठ बजे। तो डिनर अगर आप टाइम पे फिनिश कर लेते हैं और क्वांटिटी का ध्यान रखते हैं, फिर आपका कभी भी वेट जो है वो गेन नहीं होता और वेट भी लूज़ होता रहता है। तो आप लोग बिरयानी भी खा सकते हैं, मैंने भी खाई है, लेकिन ये नहीं कि पूरी पूरी प्लेटें भर ली हैं और खा रहे हैं, फुल पेट भर रहे हैं, ऐसा कभी भी नहीं करना। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो कभी भी आपका वेट लूज़ नहीं होगा। मैंने वेट लूज़ इसी वजह से किया कि मैंने सब कुछ खाया, थोड़े थोड़े पोर्शन में खाया और कम खाया है। तो अभी मैं आपको डिनर का बता देती हूँ कि डिनर में मैं क्या खाती थी। डिनर में मैंने रोटी भी खाई है, मैंने चावल भी खाए हैं, लेकिन हर चीज़ जो है वो कम खाई है। अभी ये मैं आपको टीस्पून दिखा रही हूँ, ये टीस्पून है, ये टेबल स्पून नहीं है। तो इतने मैंने टीस्पून वाइट राइस लिए हैं और इसके साथ सैलड का इस्तेमाल करूँगी। सैलड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक तो कॉन्स्टिपेशन नहीं होती है, आपका पेट भी फुल रखता है, तो सलाद का इस्तेमाल ज़रूर किया करें अपनी डाइट में डेली। अगर आप रात में नहीं करना चाहते तो दिन के टाइम ज़रूर करें, लेकिन एक दफ़ा कम से कम जो है वो सलाद का इस्तेमाल ज़रूर करें। साथ में एक पीस मैंने अचार लिया है और इसके साथ मैंने ली है दाल। और ये देखें, जब दाल ज़्यादा होगी, चावल कम होंगे, सलाद होगा, तो वैसे ही प्लेट आपकी फुल हो जाएगी, ठीक है। अब ये नहीं कि सलाद आप हटा दें और पूरी प्लेट आप चावलों की भर लें और ये खाएं, फिर ऐसे फिर वेट लूज़ नहीं होता। आपको हर चीज़ का जो है वो पोर्शन कंट्रोल करना पड़ता है। तो वाइट राइस का इस्तेमाल मैंने डेली नहीं किया, वीक में एक दफ़ा किया और डेली जो है वो मैं गंदम की रोटी ही खाती थी, तकरीबन सिक्सटी टू सेवेंटी ग्राम की एक रोटी डेली मैं ज़रूर खाती थी डिनर में, लेकिन डिनर मेरा आठ बजे तक फ़िनिश हो जाता था। तो अभी मैं आप लोगों के साथ ऐसी ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ ना जिनका वेट लूज़ नहीं होता, बेली लूज़ नहीं होता, ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपको वेट लूज़ करने में, आपके बेली को रिड्यूस करने में, और मुझे भी पेट को कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिली है इस ड्रिंक से। और इसके लिए मैंने हाफ़ इंच जिंजर ली है, उसको क्रश कर लिया और सात से आठ फ्रेश पुदीने के पत्ते ये मैंने इस्तेमाल किए और इसको गर्म पानी में मैंने डाल दिया है। और ये जो सौंफ है ये मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून, ठीक है। ये तीनों चीज़ें मिला के जो कावा बनता है ना, इससे आपके फेस पे भी ग्लो आती है। अगर आपका पेट का कोई भी मसला है वो भी रिज़ॉल्व होता है, ब्लोटिंग भी ख़त्म होती है और पेट भी साफ़ होता है, क्लीन होता है, बॉडी भी डिटॉक्स होती है और आपका बेली भी कम होता है, आपको इंच लूज़ होते हुए भी नज़र आते हैं। तो इस ड्रिंक ने भी मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प दी पेट को कम करने के लिए। और जो जिंजर थी वो भी मैंने इसमें थोड़ी सी ऐड कर दी और जो पुदीने के पत्ते हैं वो भी मैंने दोबारा से इसमें ऐड कर दिए, इसको छान लिया था और थोड़ा सा लेमन इसमें ऐड कर दूँगी। और जो पुदीना है ये आपने इसी तरह चबा के खाना है। और नाइट टी पीने के बाद डेली मैं रात में आधा घंटा वॉक के लिए ज़रूर बाहर जाती थी। तो ये थी मेरी वेट लूज़ की जर्नी। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।